के शास्त्री जी की पद यात्रा इक्कीस नवंबर से निकलने वाली है। और दोस्तों आप देख सकते हैं वीडियो में कि तैयारी बड़ी ज़बरदस्त चल रही है। उनका रथ बन के तैयार हो चुका है और रथ के ऊपर श्री हनुमान जी भी विराजमान हो चुके हैं। अब ये रथ कुछ ही मिनटों में और कुछ ही घंटों में ये रथ पद यात्रा के लिए रवाना होगा। वहाँ की जनसंख्या भी बहुत ज़्यादा और बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, जो कि आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है। आप देख सकते हैं कि जनसंख्या का सैलाब कितनी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। साथ में दोस्तों हम ये बता दें कि अगर आप पद यात्रा में जाना चाहें तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। और रजिस्ट्रेशन के लिए दोस्तों आपको चाहिए रहेगा आधार कार्ड और अपना स्वयं का मोबाइल नंबर होना बहुत ज़रूरी है, जो चालू हो, उस पर रिचार्ज होना ज़रूरी है, ठीक है। और साथ में कोई एक आइडेंटिटी होना ज़रूरी है जो आपके पास रहे। उस आइडेंटिटी के आधार पर ही दोस्तों आप इस पद यात्रा में शामिल हो सकते हैं। और दोस्तों बागेश्वर धाम की तरफ से दोस्तों ये अपील की जा रही है कि सबसे बड़ी बात यह है कि आप घर बैठे भी दर्शन कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों भीड़ ज़्यादा हो जाएगी तो भीड़ को संभालना भी मुश्किल हो जाएगा। साथ में दोस्तों अगर आप जाना चाह रहे हैं तो बागेश्वर धाम से में जाइए और वहाँ पर कार्यालय क्रमांक पाँच से आप अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और रजिस्ट्रेशन कराने के बाद आप इस यात्रा में शामिल हो सकते हैं, जो कि एक सौ साठ किलोमीटर की यात्रा है। जब भी आप यात्रा करने जाएं तो साथ में कंबल और गर्म कपड़े आप ज़रूर लेकर जाएं, क्योंकि ठंड का समय चल रहा है, ठंड अधिक पड़ रही है, बीमारी भी आ हो सकते हैं, बीमार भी हो सकते हैं आप, तो किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो, इसलिए बागेश्वर धाम की यात्रा में अगर शामिल हो रहे हैं तो कुछ महत्वपूर्ण बातों को अपने दिमाग में बैठा लें। यात्रा के दौरान बच्चों को बिल्कुल भी न ले जाएं, क्योंकि धक्का मुक्की हो सकती है। अगर यात्रा करना है तो अपनी सुरक्षा से करें, साथ में अपनी फैमिली का विशेष तौर पर ध्यान रखें, क्योंकि ठंड का समय है। बागेश्वर महाराज ने सभी से अपील की है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस यात्रा में शामिल हों और अपनी सुरक्षा से शामिल हो और साथ में सुरक्षा बनाए भी रखें, क्योंकि दोस्तों पुलिस बल के साथ साथ आर्मी भी रहेगी और सभी तरह की सुरक्षा का इंतजाम किया गया, लेकिन फिर भी कुछ ऐसी वैसी घटना ना हो जाए, इसलिए विशेष तौर पर बहुत सारी बातों का ध्यान रखें। इस यात्रा का उद्देश्य यह है कि सनातन धर्म में सोए हुए हिंदुओं को जगाना और सनातन धर्म के लोगों को जानकारी देना। साथ में धीरेन्द्र के शास्त्री जी का मकसद भी यही है कि कि सनातन धर्म के जो लोग हैं सोए हुए वो जागें। और इस यात्रा का उद्देश्य, मेन उद्देश्य यह है कि हमें दिखाना है कि हमारे अंदर पावर कितना है। दोस्तों सनातन हिंदू एकता पदयात्रा दोस्तों ये भारत की पहली ऐसी यात्रा होगी जिसमें इतने सारे लोग इकट्ठा होंगे। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में आप अपने विचार जरूर लिखिएगा।
संकट ते हनु।